सितंबर माह मानसून की विदाई का माना जाता है, लेकिन इन दिनों मध्य प्रदेश के खरगोन जिले में हो रही बारिश से शुरुआती दिनों का एहसास हो रहा है। पिछले एक सप्ताह से तो रोजाना आधे से एक घंटे तक पानी बरस रहा है। इससे जनजीवन प्रभावित होने के साथ ही फसलों पर विपरीत असर पड़ रहा है। बारिश से बीमारियों का प्रकोप तो कम हो गया, लेकिन खेतों में अधिक नमी और पानी भरने से फसलों में जड़ सड़न की आशंका है। कपास और सोयाबीन के फल काले पड़ गए हैं। उत्पादन पर असर पड़ने पर किसानों को आर्थिक नुकसान उठाना पड़ सकता है। किसानों का कहना है कि विदाई लेते मानसून ने कमर तोड़ दी है। शुरुआती दौर में बारिश की देरी से परेशानी हुई, अब रुक रुक कर तेज हवा के साथ बारिश होने से परेशान हो रहे हैं। मंडियों में कपास का मुहूर्त भाव सुनकर इस बार अच्छा लाभ मिलने की उम्मीद पर भी पानी फिर रहा है। पहली फ्लश का कपास काला होने से कम दाम मिलने की आशंका है। हालाँकि कृषि विभाग का मानना है कि इस बारिश से फसलों का आंशिक नुकसान ही है, बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं है। वहीं बोरावा में भी मानसून की विदाई के दिनों में एक भी दिन ऐसा नहीं बीता जब बारिश ना हुई हो। पिछले एक सप्ताह से तो रोजाना आधे से एक घंटे तक बारिश देखने को मिल रही है। किसानों का कहना है कि इससे फसलें खराब होने लगी हैं, पौधे भी काले पड़ चुके हैं और किसानों ने कपास फसल से बहुत उम्मीद लगा रखी थी, लेकिन वर्तमान में बरस रहा पानी आफत की बारिश साबित हो रहा है। इससे किसानों के चेहरे की चमक गायब हो गई। किसानों ने कहा है कि मंडी मुहूर्त में खुले भाव से अच्छे लाभ जो मिलने की उम्मीद थी वो अब दिखाई नहीं दे रही। लगातार बारिश से 10 मिनट में ही खेतों में पानी भर रहा है। ऐसे में उत्पादन प्रभावित होने की संभावना है। आपको बता दें कि जिले में अब तक सात सौ तिरपन दशमलव नौ मिलीमीटर औसत बारिश हो चुकी है। ये साल भर की बारिश की औसत 825.2 से मात्र इकहत्तर दशमलव तीन मिलीमीटर पीछे है। पिछले साल इस सीजन में चार सौ छियानवे दशमलव पाँच मिलीमीटर बारिश हुई थी। तहसीलवार देखें तो खरगोन, झिरन्या और भीकन गाँव में साल भर की औसत से अधिक पानी बरस चुका है। गोगावां में भी औसत बारिश हो चुकी है। वहीं जिले में पिछले साल कपास के भाव बारह हजार रुपये प्रति क्विंटल तक पहुँचे थे। इस बार करीब ग्यारह हजार रुपये क्विंटल से मुहूर्त शुरू हुआ और मुहूर्त के दिन ही अधिकतम भाव बारह हजार तक जा पहुँचा। इस बार भी कपास के दाम किसानों को बेहतर मिलने की उम्मीद है। व्यापारी भी यही मानते हैं और उनका कहना है कि पड़ोसी देशों में प्राकृतिक आपदा के चलते उम्मीद की जा रही है कि कपास की फसल वहाँ पर प्रभावित हो सकती है और इसका सीधा असर भारत पर पड़ेगा और इसका सीधा असर उत्पादन पर भी पड़ता हुआ दिखाई दिएगा। ऐसे में माना जा रहा है कि आने वाले दिनों में कपास की कीमतों में एक बार फिर से तेजी का दौर बनता हुआ दिखाई दे सकता है। Bureau report, market times TV.